Hello Excel Users, Pivot Table को अक्सर आपने कभी न कभी एक्सल में यूज़ किया होगा, या तो डेटा को समराइज करने के लिए या फिर रिपोर्ट जनरेट करने के लिए अगर मैं आपको बोलूँ कि आपके पास ये डेटा है और इस डेटा से आपने कुछ इस तरह की रिपोर्ट जनरेट करवानी है जहां पे हमें particular publisher के लिए जो उनकी books हैं जिन subjects की वो comma form में इस तरह आने चाहिए तो यहां पे आपका जो private table है वो fail हो जाता है private table यहां पे काम नहीं करता अगर आप इस डेटा का private table create करेंगे तो वो आपको कुछ इस तरह की जो report है वो generate करके देगा तो अगर आपके पास भी कुछ ऐसा data है और आप अपने data को summarize करके इस तरह represent करना चाहते है तो इसके लिए हमें कुछ formulas की requirement होगी जो अकसर ही हम Excel में use करते हैं दो-तिन formulas हैं उनको use करके हमारे इस तरह का data जो है वो आ जाएगा तो क्या वो formulas हैं कैसे हम इसको बनाएंगे पूरे detail में मैं इस वीडियो में आपके साथ share करूंगी तो वीडियो के end तक आप मेरे साथ बने रहें मैं शाली नी स्वागत करती हूँ आपका इस channel पर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे data है serial number है, publisher है, subject है और quantity sold है तो देखिए हमें सबसे पहले यहाँ पे लेके आने है publisher और उसके subjects अब जैसे first publisher है Selena तो मैं manually अभी यहाँ पे इसको लिख दूँगी थोड़ा से हमें का size बढ़ा लेते हैं चलिए, अब मुझे लेके आना है subject तो यहाँ पे सबसे पहले जो function हम use करेंगे that is filter function filter function आपने हमेशा Excel में use किया है और बहुत easy है इसको use करना तो सबसे पहले हम data को filter करके यहाँ पे लेके आएंगे सबसे पहले है array अब मुझे क्या लेके आना है यहाँ पे subjects लेके आने हैं तो subjects के इस array में है तो मैं इसको select करूँगी array मेरा select हो गया है अब इसको freeze करेंगे F4 की health से comma first parameter हम दे चुके हैं अपना array जो की है subjects second है include मतलब अब हमें यहाँ पे condition लगानी है कि क्या filter होके हमारे यहाँ पे result आए तो देखिए यहाँ पे concept क्या है कि जो publisher का name हम यहाँ पे लिखेगे उसी publisher की जो आपकी subject books है वो यहाँ पे आए उन सभी subjects का name यहाँ पे आए तो उसके लिए हमें यहाँ पे publisher को select करना है इस पूरी range को select करेंगे range selection के बाद इसको भी F4 की help से हम freeze कर देंगे अब यह value किसके equal होनी चाहिए इस publisher के equal होनी चाहिए मतलब जहाँ जहाँ आपका Selena लिखा हुआ है वहाँ वहाँ से यह जो subject से हैं वो filter out होके हमें यहाँ पे मिल जाए तो मैं ब्रेकेट क्लोस करूँगी और enter तो देखिए Selena publisher की हमारे पास 5 subjects की book आगई math, physics, chemistry, bio and computer लेकिन हमें यह इस format में नहीं लेके आना हमें यह कैसे लेके आना है कि यह single एक ही वाल्यू आजाए और साथ में कॉमा से यह separate हो तो उसके लिए अब मैं यहाँ पे यूज करूँगी एक और formula that is text join text join का काम क्या है आपके text को join करना तो text join में हमारा सबसे पहला जो यहाँ पे parameter आता है वो है delimiter delimiter होता है कि जब आपका text आपस में join होगा तो उसमें हम किस चीज से उसको separate करेंगे paste से, comma से, dot से किस चीज से उसको separate करेंगे हमें separate करना है comma math के बाद comma आजाए फिर दूसरा subject आए फिर उसके बाद comma फिर third subject आए तो इस तरह हमें इस row में data को लेकिया आना है तो मैं double quotes के अंदर लिखूंगी comma double quotes हम यहाँ पे करेंगे यह हमने first parameter अपना दे दिया उसके बाद हम लगाएंगे comma ताकि हम second parameter पे जा सके second parameter पे होता है कि अगर आपके cell empty है उसको ignore करना है यह नहीं करना तो इसकी हमें यहाँ पे कोई requirement नहीं है तो हम comma लगाकर third parameter पे चलेंगे third parameter में हमें देना होता है अपना text जिसको हमें join करना है with the help of delimiter तो text मेरा क्या है text तो already हम filter function से ले आए हैं जो हमारे subjects है math, chemistry, biology, computer तो यही हमारा text है तो यहाँ पे हम filter formula ही रखेंगे अब हम चलते हैं बिलकुल last में यहाँ पे हम अपने text join को करेंगे close और enter तो आप देख सकते हैं यह सारा data हमें इस format में मिल गया है आप चाहो तो इसको इस तरह से अपने cell का size बढ़ा सकते हैं अब मैं यहाँ पे change कर देती हूँ जैसे यह middle series है हमने copy किया यहाँ पे paste किया तो जैसे मैंने paste किया देखी इसके subjects जो है वो change हो गए है similarly foundation series इस publisher को यहाँ पे enter करेंगे तो subjects जो है वो change हो गए Hindi, Urdu, English and Punjabi तो यहाँ तक तो हमारा ठीक है हमारा पास publisher है subjects आ गए अब आती है उसकी quantity sold कितनी quantity उसने sold की है quantity sold तो बहुत simple है निकालना हम यहाँ पे sum if का formula यूज़ करेंगे उससे पहले अब हमने क्या करना है देखिए अगर मैं इस formula को नीचे drag करती हूँ तो अभी Kelsey error आ रहा है Kelsey error क्यों आ रहा है क्योंकि मुझे यहाँ पे value चाहिए publisher की value चाहिए अभी तो देखिए मेरा data बहुत ही ज़्यादा small है तो आपका bulk में data हो सकता है तो आप manually तो publishers को यहाँ पे one by one entry नहीं करेंगे तो हमें क्या करना होगा हम इसको वापिस कर देते हैं यहाँ पे मैं manually लिखने की जगा पे हम use करेंगे formula का formula क्या होगा हमारा unique unique क्या करता है आप जो array प्रोवाइड करोगे उसमें से unique values को आपको represent करेगा तो हमें unique क्या लेके आने है publisher publisher कहाँ पे है हमारे यहाँ पे है तो हमें इस range को करना है select, range आपकी select हो गई है bracket close करेंगे and enter तो अब देखिए मेरे पास सारे publishers आ चुके और अगर अब मैं अपना formula इस तरह से drag करूँगी तो हर एक particular publisher के सामने उसके subject books जो हैं वो आ गई अब बात करते हैं quantity sold अब Selena publisher ने total कितनी books को sold किया किसी भी subject की हो सकती हैं सभी subjects को मिला के हमें quantity sold निकालना है तो यहाँ पर आएंगे equal to हम use करेंगे sum if bracket start सबसे पहले हमें देनी है range तो range क्या range का मतलब है यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक और इसको इस range को भी हम करेंगे यहाँ पर F4 से freeze उसके बाद आता है हमारा criteria अब हमें यह पता चल गया कि यह publishers हैं अब criteria बताना है कि किस के base पे हमें quantity sold निकालनी है तो criteria क्या रहेगा हमारा यह वला कि इस पूरी range में जहाँ जहाँ यह value है सलीना उसकी quantity sold निकालनी है third parameter है sum range अब किसको sum करना है तो हमें sum range देनी होगी हमें quantity sold निकालनी है इन values को हमें sum करना है जहाँ जहाँ सलीना है वहाँ वहाँ आपको तो मैं F4 से इसको freeze कर दिया और bracket close करके enter कर दिया तो सलीना के लिए आपकी total quantity sold आगी 266 math, physics, chemistry, bio and computer को मिला के इतनी value तो अब मैं इसको नीचे drag करूंगी तो यह सारी values हमारे पास आ चुकी है और अगर हम अपना private table चेक करें तो जैसे सलीना के लिए total quantity sold कितनी है 266 तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं तो यह रहा हमारा सलीना यह रही value 266 middle series के लिए है 303 तो चेक करते हैं middle series के लिए 303 yes, foundation series के लिए 212 तो यह है आपकी foundation series इसके लिए 212 देखे बलकुल सही आपकी values शो हैं वो आ चुकी हैं तो इस तरह से आप अपने data को represent कर सकते हो with the help of simple formulas तो total हमने चार formulas यहाँ पर implement किये filter, text join, unique and some if इन चारो formulas का अगर आपको basic clear है तो आप easily इनको अपने data पर implement करके जिस वे से अपने data को represent करना चाहते हैं तो आप represent कर सकते हैं अगर आप Excel के formulas की वीडियो सेखना चाहते हैं तो हमारी different and different playlist बनी हुई है formulas के उपर तो आपको text formulas के लिए अलग playlist मिलेगी तो based upon category आपको अलग-लग जो playlist है वो मिलेगी तो please आप channel की playlist को visit कीचे और formulas को सीखिए तांकि आप next time अपनी Excel sheet में उन formulas को implement कर पाएं अगर ये video tutorial आपको beneficial लगा इस video के नीचे comment एक like और इसको share जरूर करें और channel को अभी तक subscribe नहीं किया है please do subscribe this channel for more informational videos thanks for watching